Bhojpuri power star Pawan Singh को अपना नाम पावर स्टार की जगह धमाका स्टार कर लेना चाहिए। जिस तरह से धमाका वो पूरे महीने कर रहे हैं सावन के, उसे देखकर ये लग रहा है कि पवन सिंह अपने फैंस के लिए कुछ भी कर सकते हैं। अब आप ये सुनना चाहते होंगे कि अब क्या किया धमाका किंग ने, तो हम आपको बता दें कि धमाका किंग ने इस बार ये किया है कि दो गाने लेकर आ रहे हैं। जी हाँ, दो, जिसे लिखने वाले कोई और नहीं, महादेव का दीवाना के राइटर अखिलेश कश्यप हैं। अखिलेश कश्यप ने दो ज़बरदस्त गाने लिखे हैं, एक राजस्थानी घाघरा और दूसरा अनटाइटल है। जी हाँ, ये दोनों जल्द ही रिलीज़ होगा और इन दोनों के लिए हम आपको ये कह दें कि राजस्थानी घाघरा गाना जिसने सुना सबने कहा कि लॉलीपॉप के बाद दूसरा लॉलीपॉप यही होने वाला है। जी हाँ, इस गाने को लेकर पवन सिंह भी बहुत एक्साइटेड हैं। पवन सिंह और अखिलेश कश्यप की जोड़ी भोजपुरी में धमाल बजाने के लिए पूरी तरह से रेडी है। वैसे आपको बता दें कि अखिलेश कश्यप का पवन के खेमे में आना बहुत बड़ी बात है। अब तक अखिलेश कश्यप ज़्यादातर खेसारी के लिए गाने लिखते हैं और खेसारी के जितने भी बड़े गाने हैं सारे अखिलेश कश्यप ने ही लिखे हैं और अब अखिलेश कश्यप पवन सिंह के लिए गाना लिख रहे हैं। जी हाँ, जी हाँ, पवन सिंह जो सुरों के बादशाह हैं और पवन सिंह का गाना किसे नहीं पसंद है। वैसे पवन सिंह के ये दोनों गानों का इंतज़ार फैंस ज़रूर करेगी। अब आप ये कहेंगे कि अगर ये गाना बहुत पहले बन गया था तो अभी तक इसे रिलीज़ क्यों नहीं किया गया? तो आपको बता दें कि लॉकडाउन तो इसका रीज़न था ही, साथ ही साथ इसलिए भी नहीं रिलीज़ किया गया कि इस गाने को लेकर बड़ी प्लानिंग चल रही थी और अब इसका वीडियो और ऑडियो दोनों रिलीज़ किया जाएगा। साथ ही साथ इस गाने पर कई लोग ये भी क्लेम कर सकते हैं कि ये गाना उनका है। जिस तरह से फेक कॉपीराइट क्लेम आजकल चल रहा है, रानी और पवन के गाने पर तो आपने देखा ही होगा कि साड़ी पर फोटो का वीडियो आया और लोगों ने उस पर फेक कॉपीराइट क्लेम किया। ठीक उसी तरह इसी गाने के साथ भी हो सकता था। ये गाना बहुत बड़ा है, बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही आप कहेंगे कि सुर वाला है, लोगों को डांस करने पर मजबूर कर देगा, इस तरह का गाना है। राजस्थानी घाघरा का इंतज़ार कीजिए, हम भी करेंगे, जैसे ही गाना आएगा उसका रिव्यू भी करेंगे और इस गाने से जुड़ी हर एक लेटेस्ट अपडेट हम आपको देते रहेंगे। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।